दो सौ बहुत मुश्किल लगता है। इंडिया गठबंधन कितनी सीटें जीत सकता है? सरकार बना सकता है?
मुश्किल है, बट कोशिश कोशिश पूरी रहेगी, पूरी रहेगी।
मुश्किल है, बट कोशिश पूरी है। ओके। आम आदमी पार्टी कभी गुजरात में सरकार बना पाएगी?
अभी तो नहीं फिलहाल,
नहीं। क्या केजरीवाल कभी प्रधानमंत्री बन पाएंगे?
I don't know.
Rahul Gandhi PM बन पाएंगे?
यस,
क्या मुसलमान हिंदुस्तान में सुरक्षित हैं?
बहुत टफ स्थिति है एंड एज अ मुस्लिम बोल रही हूँ आज मैं ये कि आसान नहीं है। आज भी अगर मैं एक घर किराए पे लेना चाहती हूँ तो मुझे कोई देगा नहीं, दिल्ली जैसी शहर में भी।
क्या आपको भी कभी ऐसे फेस करना पड़ा है कुछ?
रोज़ रोज़ ढूंढ रही हूँ घर, नहीं मिल रहा है।
क्या बात कर रही हैं?
हाँ, रीज़न यही है कि मुस्लिम है।
अरे आप Ahmed Patel की बेटी हैं।
मेरी माँ को नहीं मिला घर दो साल पहले जब हम तेईस मदर टेरेसा क्रेसेंट से निकले।
वो तो वो तो मुझे कहानी याद है, आपने पहले भी बताई थी, पर आज भी तो congress पार्टी का इतना बड़ा चेहरा है,
जी जी, आज भी जी, इसीलिए एक तो पॉलिटिकल, दूसरा मुस्लिम, तो बिल्कुल
तो ये आपको क्यों लगता है कि मुस्लिम है इसलिए चेहरा नहीं मिल रहा?
क्लियर क्लियर कट बोलते हैं कि मुस्लिम फैमिली नहीं देना चाहते अपना घर। तो आप ये समझ लीजिए कि Ahmed Patel की फैमिली, दिल्ली पॉलिटिक्स, तो अगर हमारे साथ ये होता है तो आम मुसलमान को क्या फेस करना पड़ता होगा।
ओके।
आप ग्राउंड पे जाइए, या आपने रैपिड फायर किया, बट मैं इस पे बोलना चाहती हूँ कि जब हम ग्राउंड पे जाते हैं, आ, मुसलमान गांव में जाते हैं, आ, बहुत तकलीफ़ में। हमारे congress के कार्यकर्ता जो हैं, congress के कार्यकर्ता, नॉर्मल कार्यकर्ता, एक तो congress ऊपर से मुस्लिम, उनको फंक्शन नहीं करने दिया जाता है, उनके ऊपर दबाव जितना है, उनके बच्चों को नौकरी से निकाला जाता है, उनको अगर वो मेरे साथ फ़ोटो में दिख गए तो डरते हैं कि भाई हमने आपकी सभा में मदद करी, हमारे घर पे अभी कुछ नौकरी जाएगी, बच्चे का स्कूल एडमिशन जाएगा, कुछ ना कुछ जाएगा, इस तरीके का दबाव है, तो आसान नहीं है। मैं गुजरात की बात करूँ, यूपी वगैरह में तो और भी बुरा हाल है।
गुजरात में तो कहते हैं कि नरेंद्र मोदी के सीएम बनने के बाद से वहां सब कुछ ठीक ठाक है, कोई सांप्रदायिक ऐसा भेदभाव नहीं है, कोई लड़ाई नहीं है, कोई नफरत नहीं है, अब सब ठीक है।
आम किसान अपनी भैंस चरा रहा होता है, वहाँ पे लड़ाई झगड़ा हो जाता है और बेचारे अस्पताल पहुँच जाते हैं, पर पुलिस उनकी रिपोर्ट नहीं लिखती है
क्यों?
क्योंकि मुस्लिम है।
ओह, ओके। तो यूनिफॉर्म सिविल कोड पर आपकी क्या राय है?
यूनिफॉर्म सिविल कोड, देखिए हम जैसे लोगों के लिए हम समझते चलिए एक समान, बट बहुत मुश्किल है इंडिया जैसी कंट्री में जहाँ पे 600 से ऊपर भाषा है, आपके पास इतने ट्राइब्स हैं, सिर्फ it is not about religion कि हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई पारसी, इतना नहीं है, यहाँ पे इतने सारे अलग अलग कायदे कानून हैं क्योंकि ट्राइब्स हैं, तो लगता नहीं कि प्रैक्टिकली पॉसिबल है।
ओके, राम मंदिर पर आपका क्या स्टैंड है?
देखिए राम मंदिर जो है एक भावुक इशू है और रिलीजियस जो इशू रहा है, इसको पॉलिटिसाइज नहीं करना चाहिए।
ओके, और धारा 370 कश्मीर से
धारा तीन सौ सत्तर देखा जाएगा कि इसका क्या फ़ायदा हुआ हटाने से, और उसके बाद मैं कमेंट कर सकती हूँ।
फायदा हुआ?